सो हेलो गाइस, मेरा नाम है Priyansh, आप लोग देख रहे हो Priyansh Garage. तो भाइयों आज रिव्यू करने वाले हैं tata punch के काजीरंगा एडिशन वेरिएंट के बारे में। नॉर्मल पंच से आपको यहाँ पर क्या कुछ फीचर्स चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं उसी के बारे में आज हम लोग कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे, इंटीरियर एक्सटीरियर देन प्राइस के बारे में। तो शुरुआत करते हैं गाड़ी के कलर कॉम्बिनेशन है। तो यहाँ पर आपको जो कलर्स हैं वो वेरियंट्स के हिसाब से डिवाइड किए गए हैं। प्योर वेरिएंट में आपको ऑर्कस वाइट, डेटोना ग्रे देखने को मिल जाता है। एडवेंचर वेरिएंट में आपको एटॉमिक ऑरेंज, ट्रॉपिकल मिस्ट देखने को मिल जाएगा। और कॉम्प्लाइज वेरिएंट में आपको मेट्रो और ब्रोंज टॉन्ट मिल जाता है। और क्रिएटिव वेरिएंट में आपको ब्लू रेड का डुअल टोन कॉम्बिनेशन देखने को मिलने वाला है। और अभी आप इसका काजीरंगा क्रिएटिव वेरिएंट देख रहे हैं, इसमें आपको ये कलर देखने को मिलने वाला है जो मिलता है आपको ग्रासलैंड बीच। अब बात कर लेते हैं गाड़ी के स्टार्टिंग प्राइस की। तो यहाँ पर आपको छः लाख से लेके नौ लाख चौवन हज़ार तक एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलने वाला है। वेरिएंट्स की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको pure, adventure, accomplished and creative ऐसे चार वेरिएंट्स ऑफर किए जा रहे हैं। और अभी आप tata punch का क्रिएटिव काजीरंगा एडिशन वेरिएंट देख रहे हैं, बिल्कुल top model variant. Engine specification की बात कर ली जाए तो इसमें आपको सिर्फ 1.2 लीटर का रेवेट्रॉन पेट्रोल इंजन देखने को मिलने वाला है, 85 bhp, 113 न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ। एवरेज की बात कर ली जाए तो सिटी में आपको 18.97 किलोमीटर पर लीटर तक की आपको एवरेज इनको मिल जाती है। दो सौ सेवेंटी फाइव थाउजेंड किलोमीटर्स की आपको वारंटी दी जा रही है टाटा की तरफ से। गाड़ी के की फॉब की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको दोनों ही स्मार्ट की ऑफर की जा रही है। पीछे आपको टाटा का लोगो मिल जाता है, यहाँ पर आपको lock unlock follow me headlamps का, उसी के बाद आपको बूट ओपनिंग का ऑप्शन देने को मिलने वाला है। जैसे गाड़ी अपनी आप लॉक अनलॉक करेंगे जो आपके ओ आर एम है वो फोल्ड अनफोल्ड हो जाते हैं। अब बढ़ते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर की तरफ, उसके बाद बढ़ेंगे गाड़ी के इंटीरियर में। तो ऐसी कुछ आपको फ्रंट प्रोफाइल ऑफर की जा रही है, काफ़ी आइकॉनिक लुक्स आपको देखने को मिल जाते हैं। सेंटर में मिल रहा है आपको टाटा की ब्रांडिंग, टाटा का लोगो देखने को मिल जाता है। ग्रिल की बात कर ली जाए तो ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में आपको ग्रिल ऑफर की जा रही है। यहाँ पर आपको हॉर्न की प्लेसमेंट मिल जाती है। लोअर ग्रिल की बात कर ली जाए तो ऐसे कुछ आपको लोअर ग्रिल देखने को मिलने वाली है। गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो यहाँ पर मिल रहा है आपको 187 मिलीमीटर्स का ग्राउंड क्लियरेंस। टोइन हुक का ऑप्शन आपको बम्पर पे देखने को मिलने वाला है। गाड़ी की नाइट विजिबिलिटी की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको ऐसा कुछ ओवरऑल सेटअप देखने को मिलने वाला है। ऊपर की तरफ आपको डीआरएल्स दिए जा रहे हैं, साइड में मिल रही है आपको टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट। अगर इसको मैं एक बार आपको जला के दिखाऊं तो ऐसा कुछ आपको थ्रो मिलता है, ऊपर डीआरएल्स, साइड में टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट, नीचे आपको प्रोजेक्टर्स मिल जाते हैं। हाई बीम के लिए आपको हेलोजन हेडलैम्प्स दिए जा रहे हैं, नीचे आपको मिल जाते हैं फॉग लैम्प्स। तो रात में थ्रो काफ़ी अच्छा आता है। अब बढ़ते हैं गाड़ी की विंग शील्ड की तरफ। तो इतनी बड़ी सी विंग शील्ड ऑफर की जा रही है, अंदर से विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी आती है। ड्यूअल वाइपर विथ वॉशर का आपको यहाँ पर सेटअप देखने को मिलने वाला है। अगर रूफ की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको पावर एंटीना मिल जाता है आगे की तरफ, बाकी रूफ रेल्स ऑफर की जा रही हैं। बढ़ते हैं गाड़ी की साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड में आप जैसे आते हैं आपकी नज़र जाती है अलॉय व्हील्स पे। तो यहाँ पर आपको 16 इंचेस के डायमंड कट अलॉय व्हील्स ऑफर किए जा रहे हैं। सेंटर में मिला आपको टाटा का लोगो, इतना कुछ आपको सस्पेंशन ट्रैवल देखने को मिलने वाला है। अपोलो के टायर्स ऑफर किए जा रहे हैं। टायर चेन की बात करी जाए तो one ninety five sixty R sixteen का पूरा टायर चेन देखने को मिलता है।
अगर डायमेंशन वाइज देखेंगे तो यहाँ पर आपको अड़तीस सौ सत्ताईस एम एम की लेंथ मिल रही है, सत्रह सौ बयालीस एम एम की विथ मिल रही है और सोलह सौ पंद्रह एम एम की यहाँ पर आपको हाइट ऑफर की जा रही है। गाड़ी के व्हील बेस की बात कर ली जाए तो मैं अगर नीचे बैठ के दिखाऊँ तो यहाँ पर मिल रहा है आपको चौबीस सौ पैंतालीस एम एम का व्हील बेस। अब बढ़ते हैं गाड़ी के फेंडर्स की तरफ। फेंडर्स पे आपको ऐसी कुछ डिज़ाइन मिल जाती है, ब्लैक फिनिश में आपको बुल देखने को मिलने वाला है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। ओ आर बी एम्स की बात कर ली जाए तो ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में ओ आर बी एम्स ऑफर किए जा रहे हैं। इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल एडजस्टेबल दोनों का ही ऑप्शन आपको देखने को मिलने वाला है, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट के साथ। अंदर से विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी आती है। बाकी रूफ की बात कर ली जाए तो रूफ रेल्स, पावर एंटीना आपको देखने को मिल जाता है। ए पिलर आपको ब्लैक आउट देखने को मिलने वाला है। बॉडी कलर पे डोर हैंडल्स ऑफर किए जा रहे हैं। बढ़ते हैं गाड़ी के रेयर प्रोफाइल की तरफ तो रेयर व्हील्स में ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको डिस्क ब्रेक ऑफर किए जा रहे हैं। यहाँ पर मिलता है इसका फ्यूल फिलर कैप। कैपेसिटी की बात करें तो 37 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको देखने को मिलने वाली है। रेयर प्रोफाइल की बात कर ली जाए तो ऐसी कुछ आपको रेयर प्रोफाइल ऑफर की जा रही है, पूरी आप यहाँ से देख सकते हैं रेयर प्रोफाइल। शुरुआत करते हैं गाड़ी के रूफ से। तो रूफ में आपको power antenna, roof rail, spoiler, high mount stop light देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको defogger, wiper, vocal for local का स्टिकर, सारे फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पर सेंटर मिल रहा है टाटा का लोगो, उसी के जस्ट नीचे आपको रिवर्स कैमरे के प्लेसमेंट, उसके नीचे मिलती है आपको पंच की बैजिंग, दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स आपको देखने को मिलने वाले हैं। गाड़ी के टेल लैम्प्स की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको एलईडी टेल लैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं। ऐसा कुछ आपको इनमें थ्रो देखने को मिलने वाला है। डिज़ाइन आपको काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाती है। नीचे मिल रहे हैं आपको रिफ्लेक्टर्स, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दो रिफ्लेक्टर्स आपको नीचे देखने को मिल जाते हैं। करते हैं बूट को ओपन। यहाँ पर मिलता है आपको मैग्नेटिक बटन, जिसको आप प्रेस करके अपना बूट एक्सेस कर पाएंगे। तो ऐसा कुछ यहाँ पर आपको बूट देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर आपको दो हेलोजन लाइट्स भी ऑफर की जा रही हैं। पार्सल ट्रे आपको ऑफर नहीं की जा रही है बूट में। अगर स्पेस की बात कर ली जाए तो यहाँ पर मिल रहा है आपको तीन सौ छियासठ लीटर का बूट स्पेस। साइड में मिल रहा है आपको रीडिंग लाइट, 100% फोल्डेबल सीट्स मिल रही हैं। नीचे मिल रहा है आपको 15 इंच का स्पेयर व्हील टूल किट के साथ। 100% फोल्डेबल सीट्स हैं। इस लीवर के थ्रू अपनी सीट को आप फोल्ड कर पाएंगे। दो हेडरेस्ट मिल रहे हैं जो कि एडजस्टेबल है। आगे का पूरा केबिन आप देख सकते हैं, अभी आगे कवर करेंगे इसको। तो बूट को करते हैं बंद, बढ़ते हैं गाड़ी की पैसेंजर सीटिंग की तरफ। लेग रूम, हेड रूम, अंदर के पूरे इंटीरियर को कवर करते हैं प्रॉपर बैठ के। तो यहाँ पर आपको बॉडी कलर पे डोर हैंडल्स ऑफर नहीं किया जा रहा, ब्लैक फिनिश में आपको ऐसे कुछ देखने को मिल जाता है। इसको करते हैं ओपन। अगर बैक डोर्स की बात कर ली जाए तो ऐसे कुछ आपको ब्लैक फिनिशिंग में देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर आपको पास देंगे, यहाँ पर आपको डोर ओपनर, ट्विटर की प्लेसमेंट, पावर विंडो कंट्रोल, थोड़ा स्पेस बॉटल होल्डर, स्पीकर की प्लेसमेंट। अंदर आपको इतना कुछ स्पेस मिल जाएगा। लेदर की सीट्स ऑफर की जा रही हैं आपको काजीरंगा एडिशन वेरिएंट में।
दो हेडरेस्ट मिल रहे हैं जो कि एडजस्टेबल है। रेयर में आपको आर्मरेस्ट भी ऑफर किया जा रहा है। बैठते हैं ज़रा गाड़ी के अंदर। मेरी हाइट पाँच फुट ग्यारह इंच के आसपास है। आपको इतना कुछ लेग स्पेस देखने को मिलने वाला है। फ्रंट में आपको आर्मरेस्ट ऑफर नहीं किया जा रहा। रियर के एसी वेंट्स भी आपको देखने को नहीं मिलते हैं। रियर में आपको आर्मरेस्ट देखने को मिल जाता है। साइड में मिलता है आपको ग्रैब हैंडल्स, दोनों साइड आपको सेम देखने को मिलने वाला है। फ्रंट डैशबोर्ड की बात कर ली जाए तो ऐसा कुछ आपको फ्रंट डैशबोर्ड मिलने वाला है। अभी आप इसका मैनुअल देख रहे हैं, ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन आपको दिया जा रहा है। अब निकलते हैं गाड़ी के बाहर, बढ़ते हैं गाड़ी के ड्राइवर सीटिंग की तरफ। लेग रूम, हेडरूम अंदर के सारे फीचर्स को कवर करते हैं। तो यहाँ पर मिली आपको कीलेस एंट्री, रिक्वेस्ट सेंसर आपको देखने को मिल जाता है। करते हैं ओपन। अगर ड्राइवर साइड डोर्स की बात कर ली जाए तो यहाँ पर भी आपको सेम देखने को मिलने वाला है। पास से देखेंगे तो यहाँ पर मिलता है आपको डोर ओपनर, ट्विटर की placement, O R V M control, power window के सारे कंट्रोल, थोड़ा स्पेस, नीचे बॉटल होल्डर, स्पीकर की प्लेसमेंट। फ्रंट सीटिंग की बात कर ली जाए तो ऐसी कुछ आपको लेदर की सीट्स ऑफर की जा रही है। दोनों ही हेडरेस्ट एडजस्टेबल है। पूरी सेटिंग आप देख सकते हैं, यहाँ से हाइट एडजस्ट कर सकते हैं, यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं आप। उसके नीचे मिल रहा है आपको फ्यूल ओपनर, मैनुअल के A B C pedals, automatic का भी ऑप्शन आपको देखने को मिलने वाला है, बोनेट ओपनर। ड्राइवर सीट पर बैठने के बाद ऐसा कुछ नज़र आने वाला है। फ्रंट केबिन पूरा, आगे का पूरा डैशबोर्ड आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको ड्यूअल टोन कलर का ऑप्शन दिया है, ऐसे कुछ ब्लैक फिनिश, ब्राउन फिनिश देखने को मिल जाती है। अगर आगे विजिबिलिटी की बात कर ली जाए तो काफ़ी बढ़िया आपको विजिबिलिटी मिलने वाली है। बम्पर टू बम्पर आप इसको आराम से ड्राइव कर सकते हैं। ऐसा कुछ आपको क्लस्टर देखने को मिलने वाला है। इग्निशन को करते हैं ऑन, यहाँ पर मिलता है आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, इसको करते हैं प्रेस। अगर क्लस्टर की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑफर किया जा रहा है। राइट साइड आपको मिलता है स्पीडोमीटर, 220 तक की आपको टॉप स्पीड देखने को मिलने वाली है। लेफ्ट साइड आपको आरपी मीटर और काफ़ी बड़ी सी एमआईडी दी गई है और अपनी एमआईडी को आप अपने स्टीयरिंग से ही कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मिलता है, इसको आप प्रेस करेंगे तो trip A, trip B, range, mileage सभी कुछ यहाँ पर आपको मॉनिटर करता है। काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। अब बात कर लेते हैं गाड़ी के स्टीयरिंग की, तो ऐसा कुछ आपको स्टीयरिंग मिलने वाला है। सेंटर मिल रहा है आपको टाटा का लोगो, लेफ्ट साइड आपको मल्टीमीडिया के सारे कंट्रोल्स, राइट साइड आपको क्रूज एंड एमआईडी के सारे कंट्रोल्स, यहाँ पर आपको वाइपर कंट्रोल, राइट साइड आपको हेडलैम्प्स के सारे कंट्रोल्स। अब बात कर लेते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की, तो यहाँ पर मिल रहा है आपको सेवन इंच का touch infotainment system. Touch response की बात करिए तो काफ़ी अच्छा आपको रिस्पॉन्स मिलने वाला है। एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले सबकी कनेक्टिविटी आपको देखने को मिल जाती है। अगर रिवर्स कैमरे की बात कर ली जाए तो मैं जरा रिवर्स गियर लगाता हूँ, तो यहाँ पर आपको ऐसा कुछ रिवर्स कैमरा मिलने वाला है। काफ़ी बढ़िया आपको क्वालिटी मिल जाती है नेविगेशन के साथ। आप जिधर भी अपनी स्टीयरिंग को मूव करेंगे तो ये आपको डायरेक्शन बताता है, तो काफ़ी बढ़िया आपको कैमरा देखने को मिलने वाला है। उसी के नीचे मिल रहा है आपको दो एसी के वेंट्स, सेंटर में हैजार्ड लाइट का बटन आपको देखने को मिल जाता है।
उसके नीचे मिल रहा है आपको एसी के सारे कंट्रोल्स, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल का भी ऑप्शन आपको देखने को मिलने वाला है। उसके नीचे मिल रहा है आपको टॉयलेट का सॉकेट, उसके बगल में यूएसबी सॉकेट देखने को मिल जाता है। थोड़ा space, five gear speed transmission, manual hand brakes, front armrest offer नहीं किया जा रहा है। ग्लव बॉक्स की बात कर ली जाए तो यहाँ पर मिल रहा है आपको कूल्ड ग्लव बॉक्स। ऊपर की बात करी जाए तो साइड में ग्रैब हैंडल्स, पैसेंजर साइड मिल रहा है आपको वैनिटी मिरर, ड्राइवर साइड आपको कोई भी वैनिटी मिरर देखने को नहीं मिलने वाला है। रीडिंग लाइट, सेंटर में माइक मिल रहा है, डे नाइट मैनुअल आईआरवीएम मिल जाता है। तो यही थे इसके अंदर के ओवरऑल पूरा इंटीरियर कैसा लगा मुझे जरा कमेंट्स में जरूर बताइएगा। इग्निशन को करते हैं बंद, अब निकलते हैं गाड़ी के बाहर, बात कर लेते हैं गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स एंड प्राइसिंग के बारे में। तो इसमें आपको ABS with ED, brake assist, central locking, power door lock, child safety lock, engine immobiliser, crash sensor, speed sensing, auto door lock और इसी के साथ इसमें आपको दो एयरबैग्स दिए जा रहे हैं। तो सेफ्टी के मामले में यहाँ पर आपको काफ़ी कुछ प्रोवाइड किया जा रहा है, बिकॉज इसमें मिलती है आपको फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग। तो काफ़ी फीचर्स के मामले में आपको काफ़ी कुछ अच्छा देखने को मिलने वाला है। अब बात आती है मेन चीज़ गाड़ी के प्राइसिंग की, तो अभी आप tata punch का creative Kaziranga edition top model variant देख रहे हैं। एक्स शोरूम प्राइसिंग की बात कर लीजिए तो ये पड़ता है आपको आठ लाख तिरसठ हज़ार का एक्स शोरूम और नौ लाख अठहत्तर हज़ार का आपको ये ऑन रोड Lucknow पड़ने वाला है। तो यही थी tata punch अपने सेगमेंट की सब कॉम्पैक्ट एसयूवी कार। कैसी लगी मुझे अगर आप कमेंट्स में जरूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देगा and special thanks to SRM Motors, station road, Charbagh, Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Tata cars, visit this showroom, सारी डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलने वाली है। वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। मैं Priyansh तो आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।